हेलो, आज बनाएँगे तुअर की दाल, साधा सिंपल तुअर की दाल। एक कटोरी दाल ले ली है, अब उसको धो लो अच्छे से, एक दो पानी से धोने के बाद उसे हम गैस पे रख के पकाएँगे। तो अब ये धो लिया है मैंने। हाँ, धोने के बाद अभी जो टमाटर है, मिर्ची है, प्याज है, हम्म, इसे काट के आप इस प्याज को भी धो लीजिए। प्याज क्या आता है आजकल काला रहता है और ये बीज से देखो ये निकालना बहुत ज़रूरी है। हम्म, तो इसे भी अच्छे से धो लीजिए। हम्म, और फिर हम इसको प्याज को बारीक बारीक काटेंगे। अब ये देखो धोकर मैंने पानी इसमें डाल दिया है। बारीक या लंबा काटो या बारीक काटो, आपको जैसा पसंद है वैसे काटो। अब इसे हम प्याज, टमाटर, हरी मिर्ची काट के पकाएंगे। अब मैंने टमाटर लंबा लंबा काटा है, ये भी आराम से दाल में पक जाएगा। ऐसा नहीं कि दाल में टमाटर डालो, प्याज डालो या नमक डालो तो नहीं पकता है, बड़े आराम से पक जाता है। जैसे टमाटर लंबा लंबा काटा वैसे प्याज लंबा लंबा काट दिया है मैंने। और हरी मिर्च को बारीक काटने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि क्या होता है बच्चे लोग कभी खाते हैं कभी नहीं खाते, और ज़्यादा तीखा करने की ज़रूरत नहीं है। हरी मिर्च को तो मैं हमेशा कैंची से काटती हूँ, क्योंकि हरी मिर्च को चाकू से काटो तो हाथ बहुत जलन जलता है। देखो इस तरीके से हरी मिर्च काट दिया। अब हरी मिर्च काटने के बाद अब हम इसमें थोड़ा सा पानी डालेंगे। पानी डालने के बाद अभी गैस ऑन करके उसे फिर हम पकने देंगे। डाल दिया पानी। हम्म, अभी इसे आप ना गर्म चावल के साथ खा सकते हैं, रात के समय बनाओ, इतना अच्छा लगता है। वह जैसे ढाबे में मिला हो, अपन ढाबे पे जाते हैं खाते हैं, बहुत टेस्टी लगता है, वैसे उस तरीके से लगता है, इस तरीके से। और डायरेक्ट बनाइए इसे, कुकर में डाल के मत बनाइए। कुकर में कैसे फास्ट बनता है पर उसमें टेस्ट नहीं आता है। अभी इसको मैंने इसमें चढ़ा दिया, डायरेक्ट गैस पे चढ़ा दिया। हम्म, धनिया भी डालना है, धनिया थोड़ा सा काट के डाला है, बाद में इसको गार्निशिंग के लिए ऊपर से डालना। धनिया इसलिए डाला है ताकि धनिया का पूरा जो फ्लेवर है, जो उसका कस है, वो सारा का सारा उस दाल में आ जाए। देखो इतने जल्दी इतना सुंदर बन गया। उसको गरम गरम चावल के साथ खाना। अभी इसके ऊपर तड़का दे दीजिए, दो चम्मच तेल में तेल डालिए या तीन चम्मच, आप जितना तेल खाते हो, वैसे तेल तो कम ही खाना चाहिए। हम्म, और राई डाला है, राई डालने का खड़ी मिर्ची डालो। हम्म, खड़ी मिर्ची का तड़का बहुत अच्छा लगता है। हम्म, उसमें हींग, थोड़ा सा मेथी दाना, डाल दीजिए और फिर उस तड़के को हम उसमें छोड़ देंगे और फिर उसे झाँक देंगे, है ना, उसमें उसका फ्लेवर उसमें आ जाता है। बस फिर आप उसको गरम गरम चावल के साथ खा लीजिए। आप बना के देखिए, आपको पता चलेगा कितना अच्छा और कितना टेस्टी है। ये कड़ी पत्ता डाला है इसमें, कड़ी पत्ता तो बहुत ज़रूरी है, हींग भी बहुत ज़रूरी है, गैस नहीं होता है, मेथी दाना भी ज़रूरी है, हर चीज़ इसमें ज़रूरी रहता है। और नमक तो हमने पहले ही डाल दिया है दाल में। अब इसे छोड़ दीजिए उसके अंदर, देखिए कितना बढ़िया लग रहा है। अभी आप इसे देखो, दिखने में भी खूबसूरत लगता है, खाने में भी बहुत टेस्टी लगता है। नहीं तो हम लाल लाल दाल ऐसी, जिसमें दाल पीली दिख रही है, हरी धनिया दिख रहा है, टमाटर दिख रहा है, इसे देखते से ही मन करता है कि हम खाएं इसे। और चावल के साथ तो वाह, तो आप पूछो ही मत। गरम चावल ले लिया है, अब इसके साथ देखो ये खाए खा लीजिए। I hope आपको मेरा वीडियो पसंद है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए।